कॉपीड सॉन्ग्स रिकॉर्ड कर लेता हूँ। नहीं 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 वीडियो नवाज पे वीडियो बना ले। के आर के नहीं के आर के को रिव्यू नहीं करूँगा। समझ नहीं आ रहा है आज कौन सा टॉपिक चुने। तो टॉपिक कौन सा टॉपिक सबसे सही रहेगा और क्या करूँ? Film review, शेरनी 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 नई फिल्म आई, इसको रिव्यू करता हूँ। नहीं।
जब भी हम Memento फिल्म के बारे में सुनते या फिर बात करते हैं तो ज़्यादातर लोगों के माइंड में सबसे पहले Ghajini फिल्म आ जाती है, क्योंकि इतना तो सब जानते हैं कि Ghajini फिल्म Memento फिल्म की कॉपी है। और यकीन मानिए, Memento नाम सुनते ही आंखों के सामने बॉडी पर टैटू छापे आमिर खान याद आ जाते हैं। ये स्पेशली अपनी इंडियन ऑडियंस के लिए कह रहा हूँ। अब क्योंकि Ghajini फिल्म देखने के बाद लोगों को पता चला कि ये Memento फिल्म की कॉपी है, तो जो नॉर्मल दर्शक होते हैं फिल्मों के, जो स्पेशली entertainment के लिए ही फिल्म देखते हैं, उनका Memento देखने में इंटरेस्ट खत्म हो जाता है कि भाई Ghajini तो देख ही ली, अब ओरिजिनल देखकर भी क्या नया दिख जाएगा, कहानी तो पता चल ही गई। लेकिन ये जो फिरंगी डायरेक्टर Christopher Nolan है ना, ये बहुत बड़ा खिलाड़ी है। ये आपको सीधे-सीधे फिल्म दिखाना पसंद नहीं करता। फॉर एग्जाम्पल, अगर इन्हें वो खरगोश और कछुए की कहानी पर फिल्म बनाने के लिए दे दी जाए तो इस सिंपल सी कहानी को दिखाने में भी वो आपका सारा दिमाग खर्च करवा देंगे। और यही एक फिल्म मेकर की उपलब्धि है कि वो एक कहानी का स्क्रीन प्ले कैसे लिखता है, डायरेक्शन कैसे करता है, सिनेमेटोग्राफी, कैमरा एंगल्स, सबको इतना तोड़ मरोड़ के पेश करता है कि दो चार बार तो आपको अपने बाल नोचने ही पड़ेंगे। तो आज हम सब एक साथ चलेंगे Memento फिल्म के सफ़र पर और इसकी कहानी को शुरू से अंत तक एनालाइज करेंगे, कहानी जानेंगे। Welcome to Palat tera dhyan kidhar hai। शायद ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि फिल्म का मेन अट्रैक्ट करने वाला पार्ट है लीड एक्टर शेल्बी की बीमारी, जहां उसे कुछ देर पहले घटित चीज़ें भी याद नहीं रहती। लोगों को याद रखने के लिए, बिल्डिंग्स को याद रखने के लिए, चीज़ों को याद रखने के लिए, इवन अपनी गाड़ी को याद रखने के लिए भी वो उनकी पिक्चर्स ले लेता है और उस पर उस चीज़, बिल्डिंग या इंसान के बारे में एक नोट लिख देता था ताकि उसे याद रहे कि वो क्या है।
Can never know anything for sure.
हम हमेशा से Hollywood को क्यों Bollywood से बहुत आगे मानते हैं, उसके लिए ये फिल्म एक बेस्ट एग्जाम्पल है, जहां Bollywood के फिल्म मेकर्स ने Memento फिल्म केवल उतने पार्ट को यूज़ किया जितनी उनकी समझ है। यानी आमिर खान की बॉडी पर टैटू लगवा दिया, उसे बार-बार भूलने वाला मरीज दिखा दिया और ऑब्वियसली ये पार्ट तो लेना ही था कि उसे अपनी बीवी के कातिलों का बदला लेना है। बस इन्हीं चीज़ों को मिक्सअप करके इन्होंने Ghajini या इवन बाकी लैंग्वेजेस में भी फिल्म बना डाली। लेकिन क्या आप Ghajini को देखकर Memento फिल्म का अंदाज़ा लगा लेंगे? नहीं लगा सकते।
Ghajini Memento film जैसी बिल्कुल नहीं है, बल्कि वो इसका पाँच परसेंट भी नहीं है। Ghajini में उन्होंने अपनी एक लव स्टोरी को घुसाकर अपनी ऑडियंस के टेस्ट के अनुसार फिल्म बना डाली। Memento इससे बहुत ऊपर है। मुझे लगता है Memento को पूरी तरह से कॉपी करना फिलहाल इंडियन फिल्म मेकर्स के बस की बात नहीं है, क्योंकि अगर वो Memento फिल्म को कॉपी पेस्ट कर भी ले तो ऑडियंस को समझा नहीं पाएंगे कि फिल्म में हुआ क्या है। इसलिए इसे कॉपी करना भी ना तो उनके बस की बात थी और ना ही उन्होंने हिम्मत भी की। तो अच्छा ही किया, अपनी एबिलिटी के अनुसार जो बना सकते थे वो मुरुगादोस ने बना दिया। Memento फिल्म दो पैरेलल सीन्स पर चलती रहती है। हम इसको ईजी वे में समझने की कोशिश करेंगे। फिल्म में दो तरह के सीन्स देखने को मिलते हैं, एक ब्लैक एंड व्हाइट और एक कलर्ड। दोनों सीन्स को मिक्स करके कहानी आगे बढ़ती है, लेकिन इसमें भी एक पेच है जो समझने की जरूरत है। ब्लैक एंड व्हाइट सीन्स में कहानी आगे की तरफ बढ़ती रहती है, यानी प्रेजेंट की तरफ, और कलर्ड सीन में कहानी रिवर्स होती है, यानी क्लाइमेक्स से पहले वाला सीन सबसे पहले आता है, क्योंकि क्लाइमेक्स में कहानी बदल जाती है, वहां वो रिवर्स और फॉरवर्ड वाला सीन एकदम चेंज हो जाता है, वहां एकदम कहानी प्रेजेंट में आ जाती है। यानी फिल्म को अगर सीधे सीधे देखेंगे तो सबसे लास्ट वाला सीन पहले आता है, उससे पहले वाला सीन स्टार्टिंग के सेकंड सीन में आता है, और ये सारी चीजें क्लाइमेक्स से 10 मिनट पहले तक चलती रहती है। क्लाइमेक्स में कहानी सीधी हो जाती है, सस्पेंस खुलता है। अब इस कलर्ड सीन में जो ये कहानी रिवर्स चलती है, इसमें भी एक पेच डाला गया है कि एक पर्टिकुलर सीन है, मान ले कि पांच मिनट का एक सीन है जिसमें एक पूरी घटना होती है, तो यहां पर उस पांच मिनट की घटना के भी एंड से सीन की शुरुआत होती है और अगले सीन की शुरुआत में वो सीन घुस जाती है। अब यहां थोड़ी कंफ्यूजन होती है, चलिए हम सीन वाइज एग्जाम्पल के साथ आपको समझाने की कोशिश करते हैं। वॉशरूम में हाथ धोते समय लीड एक्टर शेल्बी की नजर पड़ती है हाथ पे लिखे शब्दों पर। इससे पहले कि वो उसे पूरा पढ़ता, वॉशरूम में कोई आ जाता है और वो वहां से रेस्टोरेंट में वापस आता है। यहां पर एक वेटर उसके पास आता है और होटल रूम की चाबियां देते हुए कहता है, इन्हें आप टेबल पर भूल गए थे। शेल्बी उसे थैंक्स कहता है, चाबियां ले लेता है और कहीं का एड्रेस पूछता है। अब ये सीन अचानक से आया था, इसमें ना हमें ये पता था कि शेल्बी इस रेस्टोरेंट में कब आया, क्यों आया था। वेटर भी सीन में पहली बार दिखा था, यानी कि इस सीन में इससे जस्ट पहले की कोई कहानी दिखाई नहीं गई है। शेल्बी उस वेटर से एड्रेस ले लेता है और अपनी कार लेकर उस एड्रेस की तरफ चल देता है, यानी अपने ही होटल की तरफ। वहां रूम में फिर कुछ चीजें एनालाइज करता है, बॉडी पर लिखे टैटूज को पढ़ता है, फिर अपने दोस्त टेडी की फोटो देखकर और कुछ घटनाओं को जोड़कर अंदाजा लगाता है कि टेडी एक झूठा आदमी है, और अगेन उसकी फोटो पर एक नोट और ऐड कर देता है कि यही है, जब मौका मिले मार दो इसे। कट्टू शेल्बी एक रेस्टोरेंट में आ जाता है, रेस्टोरेंट के गेट पर एक लड़की की फोटो देखता है और उस पर लिखा नोट पढ़ता है कि इससे कुछ इंफॉर्मेशन मिलेगी, इसने भी किसी अपने को खोया है, ये तुम्हारी मदद करेगी। यहाँ पर अगेन ये माइंड में ज़रूर आता है कि ये लड़की कौन है, इसकी फोटो इसने कब ली, कहाँ पर खींची होगी। वो लड़की नटाली उससे मिलती है, उनके बीच बातें होती है, नटाली उसे एक लिफाफा देती है और कुछ समय बाद वो रेस्टोरेंट से चली जाती है और शेल्बी वहीं रह जाता है। नटाली के जाने के बाद शेल्बी वॉशरूम की तरफ जाता है, जहां हाथ धोते हुए उसे टैटू नजर आता है और यहां से वो सीन कनेक्ट करता है जो इससे पहले आपको मैंने बताया था। जिसके बाद वो रेस्टोरेंट में अंदर आता है और वेटर उसे टेबल पर रखा वो लिफाफा और उसके होटल के रूम की चाबी देता है जो नटाली से बात करते वक्त उसने टेबल पर ही छोड़ दी थी। यानी वो सीन इस सीन के आगे का पार्ट था जो डायरेक्टर ने पहले ही दिखा दिया। बस पूरी कहानी ऐसे ही आगे चलती रहती है। एक कोई छोटा सा सीन दिखा के cut to black and white scene पर चले जाते हैं, जहां वो फोन पर किसी से बात करता रहता है और वापस जब कलर्ड सीन पर आते हैं तो सीन को ऐसे क्रिएट किया गया कि पिछले वाले ब्लैक एंड व्हाइट सीन से पहले जो कलर्ड सीन में एक झलकी दिखा के सीन को खत्म कर दिया गया था, उस सीन को आगे के किसी सीन से कनेक्ट कर दिया जाता है। हो सकता है कि आप फिल्म देखें तो वो इतना कॉम्प्लिकेटेड ना लगे जितना शायद मेरे मुंह से सुनने में आपको लग रहा हो। इस फिल्म को समझने के लिए लॉस एंजलिस के एक फिल्म क्रिटिक एंडी केलन की थ्योरी की बात करते हैं, जहां ब्लैक एंड व्हाइट सीन और कलर्ड सीन को अलग कर दिया जाता है। ब्लैक एंड व्हाइट वाले जितने सीन हैं उन्हें नंबर दे दिए जाते हैं वन टू ट्वेंटी टू, क्योंकि इसमें बाईस सीन हैं। इसी तरह से कलर्ड सीन को ए से वी तक की कैटेगरी में रखते हैं। जैसे कि पहला कलर्ड सीन है तो उसे हमने ए नाम दिया, दूसरा कलर्ड सीन है तो वो बी हुआ, इसी प्रकार से लास्ट का जो कलर्ड सीन है वो वी होगा। अब हमारे पास one to twenty two black and white scenes हैं और ए टू वी हमारे पास कलर्ड सीन्स है। अब हम इन्हें सीधा करके देखेंगे, यानी फिल्म में जैसे रिवर्स में दिखाया गया है उसे हम कैसे देखें कि कहानी आपको सीधी समझ में आ जाए। ओके, लेट्स स्टार्ट. सबसे पहले आप एक नंबर का सीन देखिए। एक नंबर का सीन यानी ब्लैक एंड व्हाइट का पहला सीन। ओके, उसके बाद आप देखिए वी सीन। वी सीन यानी कलर्ड सीन का सबसे आखिरी का सीन। फिर दो नंबर का सीन देखिए यानी ब्लैक एंड व्हाइट का दूसरा नंबर का सीन, और फिर you scene देखिए यानी कलर्ड का लास्ट से पहले वाला सीन। फिर थर्ड नंबर यानी ब्लैक एंड व्हाइट, फिर टी वाला यानी कलर्ड का सेकंड लास्ट सीन। इसी तरह से फोर्थ नंबर के बाद एस, फिर फिफ्थ नंबर के बाद आर, फिर सिक्स्थ नंबर के बाद क्यू, और इसी श्रृंखला में फिल्म देखते चले जाएं तो आपको ये एक सीधी फिल्म और कहानी लगेगी जो इजीली समझ में आ जाएगी। इस फिल्म को नॉन लीनियर नैरेटिव वाली फिल्म कहा जाता है, यानी जहां जो नरेट किया जा रहा है कहानी में आने वाले सीन्स का उस नरेशन से कोई डायरेक्ट लिंक एटलीस्ट उस वक्त नहीं दिखता।
इस तरह की जो नरेशन की टेक्निक होती है उसमें अक्सर कहानी फ्लैशबैक में आती जाती रहती है और ऐसी नरेशंस में डेट्स का महत्व बढ़ जाता है। नॉन लीनियर फिल्म्स की भी एक अलग कहानी है, उस पर कभी और डिस्कस करेंगे, लेकिन बड़े ज्ञानी फिल्म मेकर्स का कहना है कि एक कहानी की शुरुआत होनी चाहिए, मिडिल सीन और फिर अंत होना चाहिए, लेकिन ज़रूरी नहीं कि इसी ऑर्डर में कहानी कही जाए। फॉर एग्जाम्पल, राम घर से सुबह स्कूल गया, पूरे दिन स्कूल में बैठा और बाद में वो घर वापस आ गया। कहानी की शुरुआत हुई स्कूल जाने से और मिडिल पार्ट उसने स्कूल में जो समय बिताया और एंड यानी वो घर वापस आ गया। नॉन लीनियर तरीके से ये कहानी ऐसे ही बताई जाए ये जरूरी नहीं। हो सकता है शुरुआत हो राम अपनी क्लास में पीछे बैठकर अपना टिफिन खा रहा हो और अचानक से टीचर ने उसे ऐसा करते पकड़ लिया और क्लास के बाहर मुर्गा बना दिया। फिर कट्टू सीन उसके घर में पहुंच जाए जहां वो सुबह में अपनी मां से कह रहा हो कि मम्मी आज ब्रेड ऑमलेट देना टिफिन में, मुझे बहुत पसंद है। खैर ये तो एक एग्जाम्पल था। अब जैसे कि आपको नंबर्स और वर्ड्स के थ्रू बताया कि एक्चुअली ये फिल्म कैसे देखी जानी चाहिए, तो वी से शुरू करेंगे फिल्म जहां शेल्बी अपने दोस्त टेडी को मार देता है। अच्छा, ये एक और चीज गौर करने लायक है कि फिल्म में कलर्ड पार्ट ज्यादा है। 113 मिनट की फिल्म में 96 मिनट में कलर्ड पार्ट वाले सीन हैं। कलर्ड सीन्स की एवरेज अवधि देखें तो वो एक मिनट से लेकर 6 मिनट तक की है। कलर्ड सीन्स को एक दूसरे से मैच करने का सबसे अच्छा तरीका है कि सीन के शुरुआती और लास्ट के शॉट को ध्यान में रखिए, तो आप आने वाले सीन में पिछले सीन को अपने आप मैच कर लेंगे और आपको सीन समझ में आ जाएगा। अब ये कलर्ड सीन आपको इजीली समझ ना आए, इसलिए बीच-बीच में माइंड डाइवर्ट करने के लिए ब्लैक एंड व्हाइट सीन्स का इस्तेमाल किया गया है। एंड यस, वो फिल्म से कनेक्टेड हैं, लेकिन उस वक्त चल रहे कलर्ड सीन से उस ब्लैक एंड व्हाइट वाले सीन्स का कोई लेना देना नहीं होता, इसलिए वो ब्लैक एंड व्हाइट सीन्स केवल आपकी मेमोरीज को और ज़्यादा कसरत करवाने के लिए बीच-बीच में डाली गई हैं। आप सीन वी की बात करें जहां टेडी शेल्बी को कार के शीशे को ऊपर करने के लिए बोलता है, लेकिन पता चलता है कि वो कांच तो टूटी हुई है और उस सीन में वो कांच ऑडियंस के माइंड में एक सवाल बनकर ही रह जाती है जब तक कि एम सीन देखने को नहीं मिलता, जिसका मतलब है ऑडियंस को एक बैकग्राउंड को समझने के लिए 50 मिनट का इंतजार करना पड़ा, क्योंकि इस वी सीन और एम सीन के बीच में 50 मिनट का अंतर था। और आपकी याददाश्त अच्छी होनी चाहिए कि आपको याद रहे कि पहले ही सीन में टेडी ने कांच तोड़ने की बात कही थी, वो कांच टूटी कैसे थी, और जब एम सीन आता है तो उसमें कांच के टूटने का रीजन दिखाया गया है। तो आपको खुद याद रखना होगा, दोनों सीन्स को कनेक्ट करना होगा। यानी इस फिल्म में आपकी मेमोरीज की भी परीक्षा ली जाती है। फिल्म में भी हीरो की Ghajini वाली आदत दिखाई गई, यानी भूलने वाली, याद रखने वाली, इसलिए डायरेक्टर ने भी आपको फिल्म का हिस्सा बनाने के लिए आपके दिमाग की कसरत का पूरा ध्यान रखा है।
फिल्म के सिनेमेटोग्राफी की बात करें तो ब्लैक एंड वाइट सीन्स में क्लोजअप या फिर एक्सट्रीम क्लोजअप शॉट्स लिए गए हैं, क्योंकि इन सीन्स में ज़्यादातर डिटेलिंग की बातें होती हैं या फिर डिटेलिंग दिखाई जाती है, जैसे कि शेल्बी के किस बॉडी पार्ट पर क्या लिखा हुआ है, उस लिखे हुए को ऑडियंस को पढ़ाना भी था, या फिर किस फोटो पर उसने क्या लिखा उसका क्लोजअप। लेकिन वही कलर्ड सीन्स की बात करें तो ज़्यादातर सीन्स में कैमरा या तो शेल्बी को फॉलो करता है, यानी उसके पीछे रहता है, या फिर अगर कोई साथ में है तो ओवर द शोल्डर शॉट का इस्तेमाल किया गया है। फिल्म में लॉन्ग शॉट्स या इवन मीडियम लॉन्ग शॉट्स भी ना के बराबर देखने को मिलते हैं। हाँ, एक आध जगह जहां सेटिंग चेंज होनी है वहां लॉन्ग शॉट देखने को मिलता है। फॉर एग्जाम्पल, जब टेडी पहली बार मोटेल छोड़ता है वहां पर लॉन्ग शॉट का इस्तेमाल देखने को मिलता है। लॉन्ग शॉट का इस्तेमाल इसलिए भी कम किया गया है कि डायरेक्टर हमें शेल्बी के पॉइंट ऑफ व्यू से कहानी दिखाना चाहता है। फिल्म में एक सीन है जहां शेल्बी एक रूम में बैठा है और कुछ देर बाद बाथरूम में शावर लेने लगता है। यहां तक कैमरे का फ्रेम इतना खोला ही नहीं गया कि इस बात का एहसास हो कि शेल्बी अपने रूम में नहीं बल्कि किसी और के रूम में है। ये पूरी फिल्म रिवर्स ऑर्डर में चलती है, इसका संकेत फिल्म के पहले सीन में ही मिल जाता है। इस पहले सीन में ही ये डायरेक्टर हिंट दे देता है कि कहानी आपको कैसे दिखाई जाएगी। जब रिवर्स मोड में गन शेल्बी के हाथ में आ जाती है, बुलेट्स वापस गन के अंदर आ जाते हैं, बिखरा हुआ ब्लड वापस सिमटने लगता है और वहां लेटा हुआ टेडी वापस खड़ा हो जाता है। खैर, ये थी Memento से जुड़ी कुछ बातें। आई होप कि इस वीडियो के बाद आपको फिल्म समझने में और आसानी हो जाएगी। और वैसे तो आप इस तरह की वीडियो अगर यहाँ तक देख रहे हैं तो मैं समझ सकता हूँ कि आप भी फिल्मी कीड़े हैं जिन्हें फिल्म को समझने का कीड़ा है मेरी तरह, और कीड़ा है तो फिर Memento आप पहले ही समझ चुके होंगे। दोस्तों, हम कोशिश करेंगे आगे भी कुछ Hollywood Bollywood फिल्मों पर इसी तरह की चर्चा करें। एंड येस, यहाँ स्टोरी पार्ट हमने कम बताया है, बट आगे हम स्टोरी पार्ट पर भी फोकस करेंगे। That's all for today friends. Please like, comment, share and subscribe the channel if you like the video. Like me on Facebook, links are in the description. Be safe, have fun. मिलते हैं अगली बार फिर किसी नए एपिसोड के साथ। तब तक के लिए।